रोटरी इंटरनेशनल दुनिया का सबसे बड़ा गैर सरकारी संगठन है, जो बिना किसी भेदभाव या सीमा के समाज को लाभ पहुंचाने वाले कार्य करता है। यह पेशेवरों, व्यवसायियों, उद्योगपतियों और समाज के नेताओं के सबसे बड़े समूह में से एक है, जिन्होंने रोटेरियन बनने के लिए हाथ मिला है और मानव जाति के लाभ के लिए काम करने का वचन दिया है। ग्रह से पोलियो के संकट को खत्म करना रोटरी का काम है। रोटरी इंटरनेशनल आरआई की एक अलग विंग है, जिसका नाम जिसका नाम रोटरी फाउंडेशन है, जो रोटरी में सभी फंडिंग का स्रोत है। प्रत्येक सदस्य फाउंडेशन के कोष में योगदान देता है। इस योगदान के अलावा कई कॉरपोरेट्स, हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स भी कॉर्पस में योगदान करते हैं। दुनिया भर में प्रत्येक क्लब अपने क्षेत्र में एक बड़ा प्रोजेक्ट शुरू करने का प्रयास करता है, जो समाज के लिए फायदेमंद हो। क्लब वैश्विक अनुदान के रूप में अर्हता प्राप्त करने के लिए एक एचएनआई व्यक्ति या एक कॉरपोरेट या एक ट्रस्ट की पहचान करने का प्रयास करता है, जो रोटरी थ्रस्ट एरिया के अनुसार एक विशिष्ट उद्देश्य के लिए तीस हजार अमेरिकी डॉलर का योगदान कर सकता है। ये राशि आरआई फाउंडेशन को भेजी जाती है, जो फिर एक निश्चित प्रतिशत लगभग 80% में इस राशि से मेल खाती है और ग्लोबल ग्रांट के तहत परियोजना को लागू करने के लिए इस राशि को क्लब को लौटा देती है। इस तरह परियोजना का दायरा बहुत बड़ा हो सकता है और समाज का एक बड़ा वर्ग इसका लाभ उठा सकते हैं। रोटरी जगत में बाल शिक्षा को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई है, क्योंकि यह सत्य है कि शिक्षा किसी भी समाज, राज्य या देश का जीवन बदल सकती है। इसलिए रोटरी का पूरा ध्यान सभी स्कूलों को खुशहाल बनाना है। अब कोई भी स्कूल जो निम्नलिखित नौ मापदंडों में से कम से कम पाँच को पूरा करता है, वह हैप्पी स्कूल बनने के लिए योग्य होता है।
नमस्कार, मैं Rotarian Rahul Laddad, Rotary Club of Nagpur ईशान्य से आप लोगों से मुखातिब मुखातिब हूँ। आज इस इस उप, उपलक्ष्य का जो कारण है उसमें यह है कि हम लोग जो है ग्लोबल ग्रांट का एक प्रोजेक्ट हमने किया है, जिसके तहत हमने एक हैप्पी स्कूल, एक पंचशील नगर में एक स्कूल थी जिसको हमने पूर्ण उसका जीर्णोद्धार किया, उसमें काफ़ी सारा अच्छा डेवलपमेंट किया, इंफ्रास्ट्रक्चर दिया है, जिससे कि उस एरिया के जितने भी बच्चे हैं जो कि रोज़ के मजदूर लोग हैं जो काम करते हैं, उनके लिए हमने वो सुविधाएं प्रोवाइड करी है, जिससे कि उन लोग वहाँ जाके पढ़ पाएँ और उनको अपने बच्चों को उन्हें कोई अच्छी स्कूल में हम भेज पाए उसका भी एक गर्व होना चाहिए। इसलिए हमने वो सुविधाएं प्रोवाइड की। उसमें अच्छे टॉयलेट्स, बाथरूम, अपना पीने के पानी की सुविधा, कंप्यूटर्स, उसका पेंट, क्लासरूम्स, एरी क्लासरूम्स है, खेलने के लिए पूरा व्यवस्था है। ये सभी चीज़ों का हमने प्रोवाइड किया है। सेफ एनवायरनमेंट है, जिससे कि बच्चे स्कूल में जाने से कतराए नहीं और स्कूल में जाने का उनको एक मतलब रोमांच रहे कि भैया मैं स्कूल जा रहा हूँ।
भारतीय आरबी दामले ग्राम सुधार शिक्षण प्रचार सोसाइटी nagpur चार दशकों से अधिक समय से उत्तरी nagpur के पंचशील नगर के अपेक्षाकृत कम विकसित इलाके में दिहाड़ी मजदूरों श्रमिकों के लिए एक उच्च प्राथमिक विद्यालय चला रही है, जो कड़ी मेहनत कर रहे हैं और अपने बच्चों को उच्च माध्यम के स्कूल में शिक्षा दिलाना चाहते हैं, जो कि किफायती हो और उनके निवास के नजदीक हो। हालांकि पिछले कुछ वर्षों में इमारत और बुनियादी ढांचे की स्थिति खराब हो गई और पूरा स्कूल काफी खराब स्थिति में था। यहाँ तक कि स्थानीय लोग भी कम शुल्क संरचना की पेशकश के बावजूद अपने बच्चों को स्कूल भेजना पसंद नहीं करते थे। इसलिए जब रोटरी क्लब ऑफ nagpur ईशान्य ने बुनियादी ढांचे में सुधार करके और उन्हें एक हैप्पी स्कूल बनाने में मदद करके अपने स्कूल को विश्व स्तरीय बनाने की पेशकश के साथ उनसे संपर्क किया तो वे सहमत हो गए। और बाकी हालांकि पिछले कुछ वर्षों में इमारत और बुनियादी ढांचे की स्थिति खराब हो गई और पूरा स्कूल काफी खराब स्थिति में था। यहाँ तक कि स्थानीय लोग भी कम शुल्क संरचना की पेशकश के बावजूद अपने बच्चों को स्कूल भेजना पसंद नहीं करते थे। इसलिए जब रोटरी क्लब ऑफ nagpur ईशान्य ने बुनियादी ढांचे में सुधार करके और उन्हें एक हैप्पी स्कूल बनाने में मदद करके अपने स्कूल को विश्व स्तरीय बनाने की पेशकश के साथ उनसे संपर्क किया तो वे सहमत हो गए और बाकी इतिहास है। रोटरी क्लब ऑफ nagpur ईशान्य ने आदर्श विद्या मंदिर प्रबंधन के मार्गदर्शन में पूरे स्कूल के बुनियादी ढांचे के नवीनीकरण और पुनर्विकास की चुनौती उठाई, जो पिछले पांच दशकों से nagpur शहर में अपनी छत्र छाया में कई स्कूल चला रहा है। वास्तुकार और रोटेरियन दिलीप चौहान ने पूरे बुनियादी ढांचे को इस तरह से फिर से डिजाइन किया कि कम से कम नुकसान हो। पुरानी संरचना, सुरक्षा और स्थिरता में सुधार किया गया और स्कूल को एक नया चमकदार रूप प्रदान किया गया। संपूर्ण स्तंभों को मजबूत किया गया, कक्षाओं को बड़ा किया गया, फर्श और छत को बढ़ाया गया, बेहतर स्थिरता, मजबूती और उपस्थिति के लिए पुनर्निर्मित किया गया। नए शौचालय और पीने के पानी की सुविधा, नए फर्नीचर, कंप्यूटर और पुस्तकालय स्कूल को एक नई आभा देते हैं। साथ ही इसके सभी छात्रों के लिए गर्व की किरण है। इस प्रकार आठ महीने की छोटी सी अवधि में पूरे स्कूल का नवीनीकरण हो गया और अब यह पूरे इलाके के लिए ईर्ष्या का विषय है। पुनर्निर्मित हैप्पी स्कूल का औपचारिक उद्घाटन तीस दिसंबर को प्रिय सांसद और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी द्वारा किया जाएगा, ताकि छात्र आने वाले नए साल में हैप्पी स्कूल में प्रवेश कर सके। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।